अल्पसंख्यक और प्राइवेट स्कूलों को सरकार की ओर से किसी भी तरह का अनुदान नहीं मिलता। उन्हें छात्रों से मिलने वाली फीस से ही समूची व्यवस्था का खर्च उठाना पड़ता है। इस हालत में फीस लेना स्कूलों का अधिकार है। यदि स्कूल नियमों का उल्लंघन करता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई जरूर होनी चाहिए, लेकिन केवल फीस वसूल रहे इसके लिए विरोध नहीं होना चाहिए। अधिक फीस वसूलने के मामले में स्कूलों पर एफआईआर दर्ज करना उचित नहीं। ऐसी बात राज्य अल्पसंख्यक आयोग के उपाध्यक्ष जे एम अभ्यंकर इन्होंने कही है। यदि कोई भी स्कूल नियमों के उल्लंघन करता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन केवल फीस वसूल रहे हैं इसके लिए विरोध नहीं होना चाहिए। अधिक फीस वसूलने के मामले में स्कूलों पर एफआईआर दर्ज करना उचित नहीं होगा, ऐसा राज्य अल्पसंख्यक आयोग उपाध्यक्ष जे एम अभ्यंकर इन्होंने कहा। अल्पसंख्यक स्कूलों सहित बिना अनुदानित प्राइवेट स्कूलों की समस्याओं से अवगत होने के लिए अभ्यंकर सिटी में आए थे। इस अवसर पर उन्होंने बताया कि अधिकारी अल्पसंख्यक सहित प्राइवेट सीबीएसई स्कूलों में जाकर उनका पाँच छह वर्ष का पुराना रिकॉर्ड चेक कर रहे हैं। अब तक कितनी फीस जमा हुई, ज्यादा फीस ली जाती है क्या, इस तरह के तमाम मुद्दों की जांच भी की जा रही है। प्राइवेट स्कूलों को सरकार से अनुदान नहीं मिलता, बच्चों से जमा होने वाली फीस से स्कूल चलाए जाते हैं। कोविड काल में यदि पालक यह कहे कि वे फीस नहीं देंगे तो फिर स्कूल कैसे चलेंगे। इस बीच सिटी प्राइवेट और अल्पसंख्यक स्कूलों के संचालकों, प्राचार्यों ने अभ्यंकर से मुलाकात कर समस्याओं से अवगत कराया। स्कूलों का कहना है कि पालकों द्वारा फीस नहीं दिए जाने से दिक्कत बढ़ जाएगी। स्कूलों ने इस बार फीस में वृद्धि नहीं की, साथ ही पालकों को किस्तों में फीस जमा करने की भी सुविधा दी गई है। चर्चा के दौरान आरटीई की रकम मिलने में देरी का भी मुद्दा उठाया गया।
नहीं, उनका विषय ऐसा है कि उनके पास सब अधिकारी वगैरह जा रहे हैं और पुराने चार चार पाँच पाँच साल का उनके पास से हिसाब मांग रहे हैं। कितने बच्चे थे, कितनी फीस थी, पूरा इनकम कितना हो गया, उसमें फिर खर्चा कितना हो गया, ये सारे डिटेल्स उनको पूछ रहे हैं। और वो ऐसे बताते हैं कि उसके बारे में यदि इन्फॉर्मेशन नहीं देंगे तो हम आपके तरफ, आपके अगेंस्ट में कुछ कार्रवाई करेंगे। इसके साथ में ऐसा भी बताया जाता है कि भाई आपके अगेंस्ट में हम एफआईआर दाखिल करेंगे। इस तरीके की तकरार उन्होंने मेरे पास किया है। क्योंकि वो माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन से बिलोंग करते हैं, मैं आयोग का अध्यक्ष इस हैसियत से उनकी बात सुनना मेरा काम था।
ना तो डिमांड है ना मांगे हैं। एजुकेशन लाइन में स्कूल चलाना है, बच्चों को शिक्षा देनी है बराबर से।
डिपार्टमेंट की हर इंस्ट्रक्शंस को हमने कबूल किया, माना और पेरेंट्स तक पहुंचाया। लेकिन आज दस महीने में thirty forty thirty to fifty percent maximum parents ने पेमेंट्स की हैं। तो बस एक ही रिक्वेस्ट है आपके मीडियम मीडिया के थ्रू कि किसी ना किसी तरह से ये संदेशा सबको पहुंच जाए कि गाड़ी हमारी पटरी पे खड़ी है, अब उसको चलने के लिए धक्का लगाना पड़ेगा। हमने जहाँ तक पर्सनल लेवल पे मैनेजमेंट ने, प्राइवेट स्कूल्स ने इसको खींचने की कोशिश की, कर ली है। इसके बाद जब तक फ़ीस आनी शुरू नहीं हो जाती तब तक आगे स्कूल चलाना बहुत मुश्किल हो जाएगा और वो सबको समझ रहा है।
हमारा रिप्रेजेंटेशन अपने अनएडेड स्कूल एसोसिएशन की तरफ से था और इसमें हमारे कई हद तक माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशंस भी हैं। हमारा कलेक्टिव एक रिप्रेजेंटेशन था कि आज दस महीने हो गए, हमने पेरेंट्स पेरेंट्स हमें कहते हैं कि आप हमारे लिए क्या करना चाह रहे हैं। हमने दस महीने का समय दिया, बैंकों ने छः महीने का मॉरेटोरियम दिया, प्राइवेट फाइनेंस ने तीन महीने का मॉरेटोरियम दिया, हमने दस महीने का मॉरेटोरियम दिया, पर हमारे कहीं से भी खर्चे रुके नहीं बल्कि बढ़ गए हैं। ऑनलाइन पद्धति जो है पढ़ाई करने की वो बहुत डिफ़िकल्ट है, टीचर्स ट्रेन नहीं थे, हमको ट्रेनिंग प्रोवाइड करनी पड़ी, हमने उनको इंटरनेट सर्विसेज दिए। कई टीचर्स के हाथ में लैपटॉप नहीं होता था, उनको लैपटॉप भी प्रोवाइड किया स्कूल से, नवा नहीं लेके दिया, स्कूल से प्रोवाइड किया, बट प्रोवाइड किया क्योंकि माध्यम नहीं होगा, अगर मीडियम नहीं होगा तो हम कहाँ से बच्चे टीचर्स भी पढ़ा पाएंगे। But I tell you for a fact कि जो पुराना फिजिकल तरीका था उससे भी ज़्यादा तीन गुना मेहनत टीचर्स ने करी है इस पैंडमिक के दौरान, जो पेरेंट्स ने एक्सेप्ट किया है। Parents are grateful but on the same time वो बोलते हैं कि हमें फ़ीस नहीं देनी या हम थोड़े समय से देंगे। पेरेंट्स आज भी कबूलते हैं कि हम फ़ीस देंगे, बट किसी न किसी के बहकावे में आकर वो फ़ीस नहीं देना चाह रहे।
कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट, BCN news nagpur.